हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल जानी टॉक्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, Traffic inspector से संबंधित ये हमारी क्लास सातवीं रहेगी। अगर इससे पहले की छः क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, Traffic inspector के नाम से होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Motor vehicle inspector का paper जो दो हज़ार उन्नीस में हुआ था शायद, उसी को हम डिस्कस करेंगे। तो हम इसका जो जीके सेक्शन है वो सॉल्व करेंगे, क्योंकि बाकी तो Motor vehicle inspector का जो सब्जेक्ट था उससे था। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है, अजंता गुफा गुफाओं की चित्रकारी किसकी कहानी को चित्रित करती है? तो दोस्तों, जो अजंता केव्स पेंटिंग है वह जातक कथाओं को को चित्रित करती है। तो इसका जो ऑप्शन ए होगा वो सही होगा, जातक कथाएँ। अगला जो प्रश्न है, अष्टाध्यायी डील्स विद। दोस्तों, जो आपको बताना है अष्टाध्यायी व्यवहार रखती है। तो दोस्तों, जो अष्टाध्यायी है वो व्याकरण से संबंधित है और जो अष्टाध्यायी है ये किसकी रचना है? ये रचना है पाणिनि की। इसका जो ऑप्शन सी है वो सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, गुप्त लोग कमज़ोर थे। तो दोस्तों, जो गुप्त लोग थे वो कमज़ोर थे वास्तुशिल्प में, यानी कि आर्किटेक्चर में। तो इसका जो ऑप्शन डी होगा वो सही होगा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, आपको बता दें जो गुप्त साम्राज्य है उसकी जो स्थापना की थी वो श्रीगुप्त ने की थी। अगला जो प्रश्न है, who founded the Pala empire. Pala साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों, जो पाल साम्राज्य था उसकी स्थापना गोपाल ने की थी। तो इसका जो ऑप्शन ए होगा वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, आर्य समाज की प्रथम इकाई कब स्थापित की गई थी? तो दोस्तों, आपने क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखना है। यहाँ पूछा गया है आर्य समाज की प्रथम इकाई कब स्थापित की गई थी। तो जो आर्य समाज की जो स्थापना हुई थी वो अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी, लेकिन जो इकाई थी प्रथम इकाई वो अठारह सौ सतहत्तर में स्थापित की गई थी। तो इसका जो ऑप्शन बी होगा वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, वर्ष सोलह सौ चौरासी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्रिंटिंग प्रेस लगाया था। दोस्तों, जो सोलह सौ चौरासी में जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने प्रिंटिंग प्रेस बॉम्बे में लगवाया था। तो इसका जो ऑप्शन सी होगा वो सही हो जाएगा। दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको Traffic inspector और अन्य एग्जाम की तैयारी भी इसी चैनल पर करवाई जाएगी। अगला जो प्रश्न है, वर्ष 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा निम्न में से किसे सामंत या नाइट नाइटहुड की उपाधि के लिए प्रस्तुत किया गया था? दोस्तों, जो लॉर्ड कर्जन थे उन्होंने फिरोज शाह मेहता को सामंत या नाइटहुड नाइटहुड की उपाधि के लिए प्रस्तुत किया था? तो इसका जो ऑप्शन बी होगा वो सही हो जाएगा, फिरोज शाह मेहता। अगला जो प्रश्न है, वर्ष 1928 में किसने कर नहीं का अभियान चलाया था? तो दोस्तों वर्ष 1928 में आपने सुना होगा जो बारडोली की घटना हुई थी, तो वहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कर नहीं का अभियान चलाया था और उसी घटना के बाद महिलाओं ने उनको सरदार का नाम दिया था। इसका जो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, पंचशील के सिद्धांतों की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों जो पंचशील के सिद्धांतों की घोषणा थी वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के मुख्यमंत्री थे और जो पंचशील के सिद्धांत हैं इनकी घोषणा उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। तो दोस्तों आपका अगला प्रश्न है, चीन ने भारत पर आक्रमण किया था। तो दोस्तों चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था? दोस्तों जो चीन था उसने भारत पर अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में आक्रमण किया था पहली बार। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। उसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ में भी हुआ था, चाइना पाकिस्तान पाकिस्तान की लड़ाई भारत भारत के साथ हुई थी। अगला जो प्रश्न है, राजा राममोहन राय एक अगुआ थे पत्रकारिता में, जन आंदोलन में, राजनीतिक सुधारणा में। दोस्तों जो राजमोहन राजा राममोहन रॉय थे वो इन सभी में अग्रणी थे। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। और जो राजा राममोहन राय थे उन्होंने अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्मो समाज की स्थापना भी की थी और अठारह सौ पंद्रह में आत्मीय सभा की भी स्थापना की थी। अगला जो प्रश्न है, वंदे मातरम हमारा राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? दोस्तों जो वंदे मातरम है हमारा राष्ट्रीय गीत ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा, बी सी चटर्जी ने। और ये जो वंदे मातरम है दोस्तों, ये जो इनकी रचना है आनंदमठ, उनसे उनसे लिया गया है। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से क्या भारत के संविधान में राज्य सूची में शामिल नहीं नहीं किया गया है? तो दोस्तों जो पुलिस है, कानून व्यवस्था है और जो कैद खाना है, ये सभी स्टेट यानी कि राज्य सूची में आते हैं। लेकिन जो सीपीसी का आपने नाम सुना होगा, दंड प्रक्रिया संहिता, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, ये है राज्य, ये है स्टेट लिस्ट में नहीं बल्कि यूनियन लिस्ट का हिस्सा है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन भारत की मेजबानी में संपन्न हुआ था? तो दोस्तों जो चौबीसवां शिखर सम्मेलन था, राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन, वो भारत की मेजबानी में संपन्न हुआ था। इसका जो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, सांप्रदायिक समन्वय सद्भाव का राष्ट्रीय न्यास किस प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है? तो दोस्तों जो सांप्रदायिक समन्वय सद सद्भाव का राष्ट्रीय न्यास है वह गृह विषयक मंत्रालय के अधीन है। तो इसका जो ऑप्शन बी होगा, होम अफेयर मिनिस्ट्री। अगला जो प्रश्न है, जातियों अथवा जनजातियों को अनुसूचित जातियों अथवा अनुसूचित जनजातियों में जाहिर करने की शक्ति का संवैधानिक प्राधिकार निहित है। तो दोस्तों ये जो जातियों और जातियों अनुसूचित जनजातियां जो भी है उनको उनको अनुसूचित जनजातियों में जाहिर करने की जो शक्ति है वो भारत के राष्ट्रपति के पास है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, mirage can be explained by. तो दोस्तों जो मरीचिकाओं को व्याख्यात किया जाता है वो किया जाता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के द्वारा। इसका जो ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, एक तांबे के तांबे के तार को फ्यूज के तार के रूप में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि दोस्तों जो तांबे के तार होता है उसका जो गलनांक होता है वो काफ़ी उच्च होता है, इसलिए इन्हें फ्यूज वायर के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता। इसका जो ऑप्शन बी है वो सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, तारों में भीषण विस्फोट कहलाता है। तो दोस्तों जो तारों में भीषण विस्फोट होता है वो सुपरनोवा कहलाता है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही रहेगा। अगला जो प्रश्न है, the cassette tape is coated with. तो दोस्तों जो कैसेट होती है उस पर जो टेप लगा होता है वो किसका होता है? तो दोस्तों वो जो टेप होता है वो आयरन ऑक्साइड का होता है, यानी कि लोह ऑक्साइड। इसका जो ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, कार्डियोग्राफ सॉरी गोबर गैस के उत्पादन में होता है, प्रोडक्ट प्रोडक्शन ऑफ गोबर गैस इन्वॉल्व्स। तो दोस्तों इसमें जो होती है वो फर्मेंटेशन होती है, यानी कि किण्वन प्रक्रिया होती है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, कार्डियोग्राफ का उपयोग निम्न का पता लगाने में किया जाता है। तो दोस्तों जो कार्डियोग्राफ होता है उस उसका उपयोग हृदय की गति का पता लगाने के लिए किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लगी।